हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। दोस्तों आज मैं फिर आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास टेंथ के स्टूडेंट के लिए है। ये क्वेश्चन नंबर टू है, पेज नंबर 247, एक्सरसाइज 13.2, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम चैप्टर से ये क्वेश्चन लिया गया है। ये क्वेश्चन आपको क्लास टेंथ की सीबीएसई मैथ की बुक पर आपको मिल जाएगा। चलिए क्वेश्चन को पढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि Rikel an engineering students was asked to make a model shaped like a cylinder, ठीक है, with two cones attached at its two ends by using a thin aluminium sheet. The diameter of the model is 3 centimeter and its length is 12 centimeter. If each cone has a height of 2 centimeter, find the volume of the air contained in the model that Rikel made. Assume that the outer and inner dimension of the model to be nearly same. अभी मैं यहाँ पर बताऊंगा इस क्वेश्चन को थोड़ा एलेबोरेट करके कि इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है, ठीक है। तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है, बस लगने में थोड़ा बड़ा लग रहा है। रिकेल नाम का एक स्टूडेंट है और वो एक ऐसा मॉडल बनाता है कि जहाँ पर एक एक ऐसा सिलेंडर है जिसके दोनों एंड पे एक कोन लगा हुआ है, तो एक कोन इधर लग जाएगा और इसी प्रकार से एक कोन इधर लग जाएगा। ये मॉडल है अपना, ठीक है। रिकेल ने ऐसा मॉडल बनाया। ये तो सिर्फ कहने की बात है। सिंपल बात यह है कि एक कोन इस तरफ लगा हुआ है और एक कोन इस तरफ लगा हुआ है और इधर एक सिलेंडर लगा हुआ है, बस। ज़्यादा कुछ समझने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। किसी भी क्वेश्चन में आप ये समझने की कोशिश कीजिए कि जितने फिगर, जितने फार्मूले आपने पढ़े हैं इस क्वेश्चन में वो कौन सा फिगर दिया गया है और हम यहाँ पर कौन सा फार्मूला इस्तेमाल करेंगे। सिंपल सी बात है, क्वेश्चन में बोला है फाइंड द वॉल्यूम, बस वॉल्यूम मिल गया तो ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ये जो बोला है कि air content in the model, ये सब आपको लिए बेकार है, बस आपको वॉल्यूम फाइंड करना है, इतना आपको यहाँ से पता हो गया। ऐसा नहीं है कि टोटली बेकार है, लेकिन अगर आपको क्वेश्चन आसा, आ, आ, आसानी वे में समझना है तो आप पहले उन बातों को कैच करो जो कहा गया है। जैसे यहाँ पर एक सिलेंडर बोला है, एक कोन बोला है, वो आपने कैच कर लिया, एक वॉल्यूम बोला है, वो कैच कर लिया। अब आइडिया लग गया होगा कि इसका वॉल्यूम फाइंड करना है, इसका वॉल्यूम फाइंड करना है और इसका वॉल्यूम फाइंड करना है, तीनों को जोड़ देना, हमें भैया टोटल वॉल्यूम मिल जाएगा, ठीक। लेकिन इन सबको वॉल्यूम फाइंड करने के लिए आपको इन सबकी डायमेंशन चाहिए। जैसे अभी जो डायामीटर है मॉडल का वो थ्री सेंटीमीटर है, तो रेडियस कितना होगा, थ्री बाई टू सेंटीमीटर होगा। मैं यहाँ पे डायरेक्ट राइट कर रहा हूँ, ठीक है।
R is equal to three by two centimetre. अब ये जो थ्री बाई टू सेंटीमीटर है ना, ये आपके कोन की भी रेडियस होगी और सिलेंडर का भी रेडियस होगी। क्यों? क्योंकि दोनों का जो बेस सर्किल है, कोन का और सिलेंडर का, वो सेम सेम ही है, ठीक है। ये जो बेस सर्किल है दोनों का, कोन का और सिलेंडर का, वो सेम है, तो रेडियस भी सेम होगी। आगे बोला है and its length is twelve centimetre. अब यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत है और वो ये है, ये जो ट्वेल्व सेंटीमीटर दिया गया है ना, वो इस मॉडल की लेंथ दी गई है। इसकी लेंथ दी गई है? मॉडल की लेंथ दी गई है ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि ये सिलेंडर की लेंथ है, नहीं, बिल्कुल नहीं। अभी जैसे ये ट्वेल्व सेंटीमीटर ये मॉडल की लेंथ है, तो हमें यहाँ पर सिलेंडर की लेंथ पता करनी है कि वो कितनी होगी, ठीक है, ये कितनी होगी हमें पता करनी है। तो अभी के लिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे बोला है कि height of each cone is two centimetre, of two centimetre है ना, तो कोन की जो हाइट है ना वो यहाँ से लेकर के यहाँ तक है। इसी प्रकार से यहाँ से लेकर के यहाँ तक कितना है, टू इधर है और टू इधर है। अगर ये टू इधर से और ये टू इधर से माइनस कर देंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा भाई, एट आ जाएगा। यहाँ से हमें सिलेंडर की भी हाइट या लेंथ पता चल गई। अब ये ऐसे वर्टिकल होता, हम्म, ये फिगर ऐसे वर्टिकल होता तब ये हाइट बनता, तो उसमें कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब ये फिगर अगर ऐसे बना हुआ होता तब ये हाइट होगी, है ना, ये हाइट एट सेंटीमीटर है और ये हाइट टू सेंटीमीटर है और ये भी हाइट टू सेंटीमीटर है, ठीक, इस प्रकार से। तो यहाँ पर जो हाइट दिया गया है ना एच सिलेंडर, वो हमें पता चल गई और वो कितना है, वो है एट सेंटीमीटर। और जो एच कोन है वो कितना है, वो है टू सेंटीमीटर, ठीक है। इतने से तो आप आग लगा देंगे इस क्वेश्चन की क्या औकात है, ये क्वेश्चन तो ऐसे ही सॉल्व हो जाएगा। चलिए यहाँ पे फार्मूला अप्लाई करते हैं। वैसे फार्मूला क्या अप्लाई करेंगे, for volume of model is equal to volume of cylinder. अब ध्यान से देखिएगा, जो टॉप में कोन लगा हुआ है और जो बॉटम में कोन लगा हुआ है वो बिल्कुल सेम सेम है। तो यहाँ पर हम दो बार कोन फाइंड करने के बजाय दो से मल्टीप्लाई कर दें और एक बार वॉल्यूम फाइंड करें, ठीक है।
तो जो वॉल्यूम होता है सिलेंडर का उसका फार्मूला होता है pi r square h plus जो वॉल्यूम होता है कोन का वो होता है one by three pi r square h. अब यहाँ पर पाई तो कॉमन है, क्या कॉमन है? पाई कॉमन है और आर कॉमन है, तो यहाँ पर हम पाई और आर को कॉमन ले लेते हैं। अब आर स्क्वायर भी कॉमन है, यहाँ से बचेगा एच और यहाँ से बचेगा टू अपान थ्री और एच, ठीक। वैल्यू पुट कर देते हैं, यहाँ पे आ जाएगा twenty two upon seven, R की वैल्यू अपने पास थ्री बाई टू है, सो थ्री बाई टू का होल स्क्वायर, एच की वैल्यू अपने पास एट है सिलेंडर वाला, और इसकी एच की वैल्यू अपने पास फोर है, ठीक है, नहीं सॉरी टू है यहाँ पर, ठीक है, फोर तो दोनों का है तो एक का टू होगा। अभी ये जो स्क्वायर में है थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन हो जाएगा, टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर हो जाएगा। एट चूँकि ये फ्रैक्शन में है तो ये एट थ्री के साथ मल्टीप्लाई होगा, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और टू टू जा फोर अपान थ्री। आगे इसको ओपन करेंगे तो ये आ जाएगा twenty two into nine into twenty eight upon seven into four into three. देखिए मैं चाहता तो बीच में भी कुछ कैलकुलेशन कर सकता था, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आखिरी में काटने पीटने के बाद जो बचेगा उसको सॉल्व करेंगे, है ना। सबको लड़ा भिड़ा दो, जो बच जाएंगे उनसे हम काम चलाएंगे। तो सेवन वन जा सेवन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फोर वन जा फोर, फोर वन जा फोर, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन। अब देखो आपके पास क्या बचा, आपके पास सिर्फ और सिर्फ v is equal to twenty two into three remain होता है। अब ट्वेंटी टू थ्री जा होता है सिक्सटी सिक्स सेंटीमीटर क्यूब। जो वॉल्यूम का यूनिट होता है वो क्यूबिक में होता है, तो यहाँ पर सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। फाइनली आंसर क्या लिखेंगे, देयरफॉर, हाँ क्वेश्चन में हमसे पूछा था कि find the volume of the air contain in the model, ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे therefore the air contained in the model is 66 cubic centimetre, ठीक है। तो फाइनली ये हमारा आंसर होगा स्टूडेंट इस क्वेश्चन का। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ समझा पाया होऊंगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इसी प्रकार के वीडियो लेके मिलते रहेंगे अगले वीडियोज में। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।